हेलो एवरीवन, मैं विश्वजीत, आप सभी का The E Nub पर स्वागत। तो आज की इस वीडियो के हम MA History MHI-05 के बारे में बात करें। Exam से कुछ घंटे पहले क्या पढ़ें, किस लेसन पे हमारा विशेष और साथ ही साथ Exam को लेकर क्या टिप एंड ट्रिक्स हो सकते हैं इसके बारे में। सबसे पहले अगर आपके बुक के बारे में बात करें तो MHI-05 बात करते हैं भारत की अर्थव्यवस्था, आर्थिक संदर्भ अर्थव्यवस्था प्रकार का, किस प्रकार से देश की जो आर्थिक व्यवस्था थी प्रारंभिक भारत से लेकर आधुनिक भारत किस तरह से विकसित हुई इसके बारे में। चलिए बुक को स्टार्ट करते हैं, डिटेल में कवर। सबसे पहले अगर मैं आपको बुक का बारे, बुक के बारे में बताऊं तो आपके बुक के अंदर में टोटल एट ब्लॉक हैं। हर ब्लॉक के अंदर में हर खंड चार से पाँच लेसन आपको, टोटल आपको थर्टी नाइन लेसन। पर अभी जैसे आपका दो दिन बाद Exam है, तो आज आपका तेरह दिसंबर होता है, तो अभी इतना टाइम नहीं है कि आप एक एक लेसन को कवर कर पाओ और इस बुक से पढ़ो उस बुक से पढ़ो, इतना टाइम नहीं है, टाइम जा चुका है। अब इस समय पढ़े क्या, तो कुछ सेलेक्टिव लेसन्स के बारे में बात करेंगे, कुछ सेलेक्टिव टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि अगर आप दो ढाई घंटे बैठकर प्रॉपर तरीके से दस दस मिनट भी उन टॉपिक के ऊपर देते हो, समझते हो, तो आप अच्छे तरीके से उन टॉपिक को कवर कर लो तो अच्छे नंबर बन सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं ब्लॉक फर्स्ट से। सबसे पहले अगर मैं ब्लॉक फर्स्ट की बात करूँ तो ब्लॉक फर्स्ट के अंदर में इतिहास लेखन, पर्यावरण और अर्थ। इतिहास लेखन किस तरह से किया जाता है, पर्यावरण को लेकर क्या संदर्भ है और अर्थव्यवस्था के रिगार्डिंग में क्या चीज़ें आती हैं। तो तीन तरह के टॉपिक्स आपको देखने। टोटल फर्स्ट ब्लॉक के अंदर में चार लेसन आते हैं। पहला लेसन इंपॉर्टेंट रहेगा। पहले लेसन के अंदर में आपका जो क्वेश्चन बनकर आता है, प्राचीन भारत के आर्थिक इतिहास से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आएगा कि प्राचीन भारत के अंदर में आर्थिक इतिहास किस प्रकार का रहा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। आपके पहले लेसन का नाम है पूर्व उपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन प्राचीन काल। तो पहला लेसन इंपॉर्टेंट रहेगा जहां पे आपसे पूछा जाता है कि प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास के भारत का जो प्राचीन भारत का आर्थिक इतिहास लिखने का संदर्भ किस प्रकार। अगर आप प्राचीन भारत की बात करते हो तो प्राचीन भारत के अंदर में ऐसा नहीं था कि पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का एक लक्ष्य लेके चल रहे प्रधानमंत्री, ऐसा नहीं था उस समय। ना कोई प्रधानमंत्री था ना कोई। उस समय की व्यवस्था तो क्या थी कि जो आरंभिक मानव था, स्टार्टिंग में जो मानव थी, तो वो शिकार और संग्रहण पर निर्भर थी। धीरे धीरे खाना उसका जीवन व्यतीत करना या फिर धीरे धीरे वो पशुपालक और कृषि की ओर बढ़ना शुरू किए। तो किस तरीके से उनकी अर्थव्यवस्था के अंदर में योगदान रहा, किस तरह से उनकी सोसाइटी का विकास हुआ, ठीक है, किस तरीके से आगे बढ़े शहरीकरण की और किस तरह से अग्रसर हुए, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ोगे। और किस इतिहासकार के द्वारा क्या चीज़ बोला गया, किस प्रोस्पेक्टिव में समझाया गया, उत्पादन को लेकर किस तरह से कृषि उत्पादन होता था। जब वो कृषि उत्पादन के लिए गए तो तकनीकों में विकास हुआ, ठीक है, तकनीकों में विकास हुआ, धातु के उपयोग किया जाने लगा, धातु के उपयोग से तकनीक में परिवर्तन हुआ, तकनीक में परिवर्तन होने के कारण से कृषि में विकास हुआ, और जैसे जैसे तकनीकों में परिवर्तन हुआ उस तरह से कृषि उत्पादन में भी विकास हुआ। कृषि उत्पादन के लिए जो जंगल थे या फिर जो क्षेत्र था ना, उसका विस्तार करना शुरू किया गया। तो क्या परिवर्तन रहा, क्या इंपैक्ट रहा, किस इतिहासकार ने क्या बोला, वो आपको यहाँ पे तो लेसन वन इंपॉर्टेंट रहेगा। लेसन टू भी सिमिलर क्वेश्चन के साथ में आता है, ठीक है। एक नेक्स्ट स्टेप आगे जहाँ पे हम मध्यकाल के बारे में बात करते हैं, तो दोनों सिमिलर ही हैं, दोनों को आपको लेके चलने पड़ेंगे, बट लेसन वन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। बाकी आप यहाँ पे लेसन थर्ड की बात करो तो लेसन थर्ड यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा इस ब्लॉक के अंदर। लेसन थर्ड के अंदर में हम बात करते हैं औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का इतिहास के बारे में। इसमें आपका ना अलग अलग दृष्टिकोण को लेकर क्वेश्चन बनकर आता है कि आइडियोलॉजी क्या है। जब हम उपनिवेशिक इतिहास के लेखन की बात करते हैं, औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था, जो उपनिवेशिक अर्थव्यवस्था के इतिहास लेखन मतलब क्या है, जब हम गुलामी के दौर में थे तो जिन्होंने हमें गुलाम बनाया, जिन्होंने हमारे ऊपर अपना अधि मतलब अपना कब्जा कर रखा था, हमें गुलाम बना रखा था, उपनिवेश कायम कर रखा था, तो उनके द्वारा किस तरीके से भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास या क्या आइडियोलॉजी रखी गई और उस टाइम पीरियड के अंदर में किस व्यक्ति के द्वारा किस की अवध, किस तरह की अवधारणा रखी गई, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो टोटल यहाँ पे चार आइडियोलॉजी के बारे में हम बात, उपनिवेशिक दृष्टिकोण किस प्रकार का था, ठीक है, औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था को, अर्थव्यवस्था को लेकर जो उस समय गुलामी का दौर था उस टाइम पीरियड के अंदर उपनिवेशिक दृष्टिकोण किस प्रकार। दूसरा आपका यहाँ पे आएगा राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, जो राष्ट्र के प्रति सर्वोपरि मान रहे थे, अपने राष्ट्र को सर्वोपरि मानते थे, उनकी फीलिंग राष्ट्र के लिए सबसे ज़्यादा थी, तो उनका क्या मानना था। तीसरा आपका यहाँ पे मार्क्सवादी दृष्टिकोण का आएगा कि मार्क्सवादी जो अवधारणा के जो लोग थे, मार्क्सवादी समर्थक जो लोग थे, उनका क्या मानना था। चौथा टॉपिक आपका आएगा उदारवादी दृष्टिकोण या फिर नव उदारवादी दृष्टिकोण। यहाँ पे चार अलग अलग दृष्टिकोणों को आपको एक्सप्लेन करना होगा, ठीक है। तो ये तीसरा चैप्टर भी ना इंपॉर्टेंट है, पीछे कई बार रिपीट हुआ है, तो यहाँ पे इसको लेके चलना है। एक चीज़ आपको ध्यान ये भी रखना है कि क्वेश्चन इतना ईजी नहीं आएगा कि डायरेक्ट आपसे पूछ लेगा कि भैया चलो उपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का इतिहास के विभिन्न दृष्टिकोण बताओ, ऐसा नहीं पूछेगा भाई, थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछेगा। तो इस चीज़ के लिए आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा और अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी। अब कैसे तैयारी कर सकते हो, तो इसके लिए मैं सजेस्ट ये करूँगा कि The E Nub के ऊपर में जाओ, MHI-05 का जो प्लेलिस्ट है ना आपका, या जो भी Exam आप देने वाले हो आने वाले फ्यूचर सभी का, क्योंकि हमने करवा रखा है, तो वहाँ पे डायरेक्टली जाओ, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पर की वीडियोस करवा, उसको देखो, उसको जितनी बार आप देखोगे ना आपके माइंड में क्वेश्चन क्लियर होते जाएंगे, क्वेश्चन के पैटर्न क्या है, किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है वो क्लियर होगा, जिससे आप ईजिली उसको कर पाओ, ठीक है, समझ रहे हो। तो आपको ये जरूर करना है, अच्छे नंबर के लिए अच्छे नंबर लाना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस वाले ब्लॉक के अंदर में बाकी कुछ है नहीं, पर्यावरण क्षेत्र के अंदर में भारतीय आर्थिक इतिहास कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। दो चैप्टर इसमें इंपॉर्टेंट थे, चैप्टर नंबर फर्स्ट और चैप्टर आपका थर्ड। थर्ड के अंदर में हम दृष्टिकोण के बारे में बात करते हैं और फर्स्ट के अंदर में नॉर्मली भारतीय के आर्थिक इतिहास के बारे में हम बात करते हैं। सेकंड ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं, ब्लॉक नंबर सेकंड, जहाँ पे हम बात करते हैं जटिल अर्थव्यवस्था का उद्भव और संरचना के बारे में। किस तरह से ना कॉम्प्लेक्स अर्थव्यवस्था जो इकोनॉमी था ना, कॉम्प्लेक्स इकोनॉमी का उद्भव हुआ, विकास हुआ, उसकी संरचना हुई, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करें। इस ब्लॉक की अगर हम बात करें तो टोटल यहाँ पे पाँच से लेकर नौ तक के लेसन्स आते हैं, फाइव टू नाइन तक। अगर हम यहाँ पे देखें फाइव टू नाइन के बीच में क्या किस तरह के मतलब क्वेश्चन है। तो सबसे पहला जो चैप्टर है लेसन नंबर फाइव, जहाँ पे हम बात करते हैं कृषि उद्भव, पशुपालन, शिल्प उत्पादन और नगरीय तक हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का एक क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आ जाता है, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि हड़प्पा सभ्यता का क्वेश्चन क्या बनकर आएगा, यहाँ पे टॉपिक आपका कृषि उद्भव का भी है कि कृषि उद्भव किस प्रकार से हुआ, तो कृषि को लेकर क्या प्रमाण मिले हड़प्पा में, ये पशुपालन व्यवस्था को लेकर, शिल्प उत्पादन को लेकर, नगरीयकरण को लेकर, जो नगरीकरण का क्वेश्चन तो हड़प्पा से बनना ही बनना होता है। हिंदू सभ्यता बड़ा हड़प्पा से अगर नगरीकरण का क्वेश्चन नहीं बनेगा तो किससे बनेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन रहता है हड़प्पा सभ्यता का, तो इसको आप पढ़ के चलोगे और इसके अंदर में प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो कि हड़प्पा व्यवस्था, हड़प्पा की सभ्यता है क्या, दुर्ग निचला शहर किस प्रकार का रहा, किस प्रकार से शहरीकरण किया गया, घरों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, गलियों का निर्माण किस प्रकार से हुआ, बहुत किस तरीके से बनाया जाता है, स्नानागार क्या होता था, तो प्रॉपर तरीके से आप इसको भी एक्सप्लेन कर सकते हो। कई बार पढ़ रखे हो, ट्वेल्थ में पढ़ाया गया है, आगे भी बीए में पढ़ा है, एमए में भी पढ़ा है, कई बार वीडियोस डाल रखे तो आप यहाँ पे डिटेल तो बड़े deal important chapter lesson number. आगे बढ़ोगे लेसन नंबर फाइव के बाद लेसन नंबर सिक्स में कुछ खास नहीं है, बट यहाँ पे एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन कई बार आ जाता है मुखिया तंत्र को लेकर कि नवपाषाण और ताम्रपाषाण संस्कृतियों के अंदर में मुखिया तंत्र व्यवस्था किस प्रकार का था, ये आपको बताना, मुखिया तंत्र किस तरीके से वो बताओगे। एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पे इसको लेके चल सकते हो। अगला जो आपका लेसन आएगा ना लेसन नंबर सात, जो यहाँ पे लेसन नंबर सेवन के अंदर में कुछ प्रारंभिक राज्यों की अर्थव्यवस्था की तुलनात्मक संरचना मौर्य कुषाण सातवाहन को, यहाँ पे मौर्य साम्राज्य की किस प्रकार की ना अर्थव्यवस्था थी, ठीक है, या कुषाण की किस प्रकार की थी, सातवाहन की किस प्रकार की, गुप्त की किस प्रकार की थी, एक तुलनात्मक अध्ययन के लिए ये चारों को स्टडी किया गया है। बट यहाँ पे नॉर्मली अगर आप देखोगे एक टॉप टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन पीछे कई सालों से रिपीट नहीं हुआ, कुछ क्वेश्चन आए नहीं इस चैप्टर में। एक क्वेश्चन टिप्पणी बेस आपको दिख जाता है, कई बार मेन क्वेश्चन के अंदर में भी आता है, जूनागढ़ प्रस्ति करके, ठीक है, कि जूनागढ़ प्रस्ति किस प्रकार की थी। एक तरह से मान लो ना अभिलेख मिले जूनागढ़ से, अलग अलग तरह के साक्ष्य प्रमाण मिले, जिसके आधार पर पता चला कृषि अर्थव्यवस्था किस प्रकार की होती है, कृषि व्यवस्था किस प्रकार की रही, इससे रिलेटेड हमें जानकारी मिली। तो जूनागढ़ प्रस्तियाँ हैं क्या, उसके बारे में यहाँ पे, ठीक है, लेसन नंबर सेवन के अंदर। अगर आप लेसन नंबर एट की ओर बढ़ोगे तो एट के अंदर में आपका एक टॉपिक आपको दिख जाएगा, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कि भारत की जो मौर्य काल के अंदर में व्यापारिक व्यवस्था रही वो किस प्रकार की रही, ठीक है, मौर्य काल के अंदर में व्यापारिक व्यवस्था किस प्रकार की रही, ये क्वेश्चन आपको लेसन नंबर एट के अंदर इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में अशोक के जो शिलालेख थे या बौद्ध के जो उस समय के जो ग्रंथ मिले, धार्मिक ग्रंथ मिले, उसके आधार पर हम बात करते हैं कि किस तरीके से क्या चीज़ें चली, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इस लेसन नंबर नाइन की ओर बढ़ोगे तो लेसन नंबर नाइन के अंदर में ना आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे भी मिलेगा दक्खन के प्रारंभिक शहरीकरण के बारे में, दक्खन का प्रारंभिक शहरीकरण किस प्रकार का था, ठीक है, और भारत के अंदर में मुद्रा ढलाई या भारत के अंदर में रोमन व्यापार किस प्रकार से होता था, रोमन का इंपैक्ट क्या रहा मुद्रा ढलाई के ऊपर में, ठीक है। मुद्रा ढलाई मतलब ये नहीं ढाल ढालना मतलब जैसे आपने कई बार यूट्यूब पे ट्रिक्स देखा होगा जैसे वो लोहे को पिघलाकर किसी सांचे में ढालते हैं, तो सेम तरीके से पहले मुद्रा आ जाता था ना तो मशीन से कट रहा है ऐसे, वो एक तरीके से पिघलाकर ही बनाया जाता था, ठीक है, पिघलाकर बनाया जाता था, उसको हाथ से सिक्के भी बोलते थे, जिसको ठोक ठोक के ठोक ठोक के बनाते थे। तो किस तरीके से ना मुद्राकरण का विस्तार हुआ, ठीक है, मुद्रा की ढलाई किस प्रकार से शुरू हुई, भारत के अंदर में रोमन व्यापार किस प्रकार का था, प्रारंभिक दक्कन का जो शहरीकरण व्यवस्था था किस तरह से विकास किया, शहरीकरण का क्या इंपॉर्टेंस रहा दक्कन, ये क्वेश्चन कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे जो इंपॉर्टेंट रहे इस वाले पूरे ब्लॉक के अंदर। अगर हम ब्लॉक सेकंड को एक बार दोबारा मैं बताऊँ आपको, तो आपका सबसे पहला कृषि उत्पादन हड़प्पा वाला टॉपिक आ जाएगा जो इंपॉर्टेंट है। बाकी इसके जो लेसन नंबर सिक्स के अंदर में आप देखोगे तो यहाँ पे मुख्य तंत्र व्यवस्था का आता है। कई बार मुख्य तंत्र व्यवस्था क्या, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में कुछ खास नहीं है, जूनागढ़ प्रशस्ति कुछ खास नहीं रहेगा, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन में आ जाता है। तो यहाँ पे अगर टिप्पणी बेस करना पसंद है तो उसको लेके चल सकते हो। लेसन नंबर एट के अंदर में मौर्य काल की व्यापारिक गतिविधियाँ क्या हैं, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और लेसन नंबर नाइन में दक्कन का शहरीकरण, रोमन व्यापार और सिक्कों की ढलाई, एक ही के अंदर में आ जाता है, ज़्यादा इसके अंदर में ज़्यादा, ठीक है, समझ में आता है। तीन चार टॉपिक ब्लॉक टू के अंदर में आते हैं आपके। और अगर हम ब्लॉक थ्री की ओर बढ़े, जिसमें हम बात करते हैं प्रारंभिक मध्यकालीन अर्थव्यवस्था और उसकी निरंतरताओं के बारे में, किस तरह से जो प्रारंभिक के जो मिडाइवल टाइम पीरियड का स्टार्टिंग है, मिडाइवल टाइम की जो अर्थव्यवस्था थी किस तरह से वो आगे बढ़ रही थी, किस तरह से उसके अंदर में निरंतरताएं देखने के लिए हमें मिल रही थी, इसके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो इस ब्लॉक के अंदर में ऑलमोस्ट आप देखोगे कि दस से लेकर पंद्रह तक का जो लेसन है, लेसन नंबर टेन टू फिफ्टीन, वो आपको यहाँ पे कवर करना है। और इसके अंदर स्टार्टिंग के अगर आप देखोगे लेसन नंबर टेन जो इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ पे हम बात करेंगे भारतीय इतिहास में सामंतवाद, विभिन्न दृष्टिकोण। भारत के अंदर में सामंतवाद किस तरह से उदय हुआ, सामंतवाद का क्या रोल है, सामंतवाद कैसे चला, इसके बारे में यहाँ पे पूछा जाता है क्वेश्चन। सामंतवाद का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पीछे पूछा गया है, ठीक है, और इसको आपको स्टडी करके चलना है। अलग अलग दृष्टिकोण भी पूछा जाता है, किस दृष्टिकोण के हिसाब से क्या रहा सामंतवाद, ये आपको बताने के लिए आ जाता है, तो आप यहाँ पे इसको पढ़ के चलोगे। इसके बाद आपका जो लेसन नंबर इलेवन है, यहाँ पे आपको टॉपिक दिख जाएगा भू अनुदान का, कि जमीन अनुदान, भू अनुदान होता क्या है, ठीक है, भू अनुदान किस वजह से किया जाता था, ठीक है, और टाइम पीरियड रहेगा आपका 500 से लेकर 1300 से जो ईस्वी के बीच का जो टाइम पीरियड है उसके बारे में बात, ठीक है। तो इस टाइम पे पीरियड के अंदर में जो भू अनुदान व्यवस्था थी ना, ये टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में देखने के लिए मिलेगा आपको। भू अनुदान व्यवस्था की क्यों की जाती थी कि जैसे किसी ने कोई काम किया, ब्राह्मण है, किसी ने आपका मतलब पूजा पाठ करवा दिया, तो आप इंप्रेस होकर दान दक्षिणा देते तो ना, लोग आज के समय में तो जमीन दे नहीं सकते, इतना पैसा है नहीं, आज दस रुपये बीस रुपये दे दे तो बड़ी बात है। बट उस समय पे क्या होता था, भू जमीन दिया जाता था दान में, लो। और ऐसा नहीं होता था उस टाइम पे पीरियड पे कि जो अच्छी जमीन वो दे दें, तो ऐसी पड़ी हुई ना, खाली पड़ी हुई, कोई खेती नहीं कर रहा। पहले बहुत अनगिनत था लोगों के पास में, जनसंख्या कम थी, ज़्यादा था, तो लोग ऐसे दे देते, ले पकड़ तू रह। एक रीज़न ये भी होता था कि चल पंडित जी को दे देंगे तो वो भाई पंडित जी हमें मतलब डायरेक्ट स्वर्ग में मतलब पोर्ट करवाएंगे, वो इस तरह से भी एक चीज़ होती थी। तो वो चीज़ें कारण से यहाँ पे भूदान, वो मुझे उसके बारे में नहीं बोलना, तो नॉर्मली एक टिप्पणी बेस्ड टॉपिक के तौर पे इंपॉर्टेंट है।
लेसन नंबर ट्वेल्व कुछ खास नहीं रहने वाले इसके अंदर में। प्रारंभिक मध्यकालीन स्तरीकरण के स्वरूप एवं कृषि समाज की क्षेत्रीय रूपरेखा, कृषि समाज का पूरा स्ट्रक्चर किस प्रकार का था, किस तरीके से वो बना हुआ था, स्तरीकरण किस तरह से मतलब एक ना स्टैंडर्ड सेट किया हुआ था, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, बट यहाँ पे कुछ खास आपको, ठीक है। लेसन नंबर ट्वेल्व के अंदर में अगर आप देखोगे ना तो राजस्व वसूली प्रक्रिया किस प्रकार की थी, ठीक है, जो गुप्तकालीन उत्तर भारत के अंदर में कृषि उत्पादन किस प्रकार से होता था, ये क्वेश्चन आते हैं, बट कुछ खास नहीं, ठीक है। आगे आप बढ़ोगे तो लेसन नंबर थर्टीन के अंदर में आपको, लेसन नंबर थर्टीन के अंदर में आपको दिखेगा क्वेश्चन अग्रहार बृहदे अनुदान के बारे में। अग्रहार क्या होता है, बृहदे क्या होता है, अनुदान क्या होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको लेसन नंबर थर्टीन के अंदर जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे टॉपिक बेस्ड, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में अगर आप लेसन नंबर फोर्टीन की ओर बढ़ोगे तो यहाँ पे लेसन नंबर फोर्टीन के अंदर में एक क्वेश्चन देखा जाता है शहरी पतन का। शहरी पतन की शुरुआत कैसे हुई? देखो कहीं ना कहीं सामंतवाद जिम्मेदार माना गया, सामंतवाद के पतन के पीछे शहरीकरण जिम्मेदार माना गया, और शहरीकरण का पतन क्यों हुआ ये आपको यहाँ बताना कि शहरीकरण पतन हुआ कैसे, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहे। अगर पूरे ब्लॉक का मैं एक बार रिवाइज करवाऊँ आपको कि पूरे ब्लॉक में क्या है, चैप्टर किस तरीके का है, तो यहाँ पे आपका पहला लेसन भारतीय इतिहास में सामंतवाद मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके बाद आप देखोगे लेसन नंबर टेन के बाद लेसन नंबर ग्यारह के अंदर में भू अनुदान टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए। लेसन नंबर ट्वेल्व कुछ खास नहीं है। लेसन नंबर थर्टीन जहाँ पे अग्रहार बृहदे जो एक अनुदान का ही स्वरूप था, ठीक है, वो आपको टिप्पणी बेस के अंदर में मिल जाएगा। उसके बाद आप आगे जाओगे तो शहरी पतन जो आपका लेसन नंबर फिफ्टीन के अंदर में देखने के, वो फोर्टीन के अंदर में देखने को मिलेगा, शहरी पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है, हैंगसांग के अनुसार वाणिज्यिक गतिविधियां किस प्रकार की थी, ये सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, बट कुछ खास नहीं है। बट यहाँ पे शहरीकरण का पतन। लेसन नंबर फिफ्टीन जिसमें हम विनिमय तंत्र के बारे में बात करते हैं कि किस तरीके से एक दूसरे से लेन देन किया जाता था दक्षिण भारत के अंदर में, वो रहता है, बट खास नहीं है, यहाँ पे इसको छोड़ सकते हो। लेसन नंबर फिफ्टीन के अंदर में आपको एक और टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन दिखेने के लिए मिलेगा, जो दक्षिण भारत के शहरी का विकास कैसे हुआ, नाडु नगरम नखरा होता क्या है, ये एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। तो मतलब एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पे इसको पढ़ सकते हो। लेसन नंबर फिफ्टीन के नाडु नगरम नखरा होता क्या है, अजीब वर्ड है ना, बट ये दक्षिण भारत के शहरीकरण का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो उसके अंदर में यूज़ किया जाता था। तो होते क्या है, इससे रिलेटेड भी टिप्पणी आती है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला ब्लॉक यही तक रहेगा। नेक्स्ट ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं। अगर हम नेक्स्ट ब्लॉक, ब्लॉक नंबर फोर की बात करें तो यहाँ हम, यहाँ पे हम पढ़ते हैं मध्यकालीन अर्थव्यवस्था का विस्तार और विकास। जो मिडाइवल टाइम पीरियड की इकोनॉमी थी, किस तरह से उसका विकास हुआ, किस तरह से उसका विस्तार हुआ, फैलाव कैसे हुआ, तो इसके अंदर में हम सिक्सटीन टू ट्वेंटी के लेसन्स करते हैं। टोटल फाइव लेसन्स आपको मिल जाएंगे, जिसमें हम बात करेंगे कृषि, पहला जो आपका रहेगा कृषि उत्पादन को लेकर, जिस लेसन नंबर सिक्सटीन कुछ खास नहीं है, बट अगर इसमें क्वेश्चन देखोगे तो क्वेश्चन यही बनकर आता है कि मध्यकाल में भारतीय कृषि के प्रमुख लक्षण किस प्रकार के थे, किस तरीके से कृषि होते थे, उत्पादन तकनीक किस प्रकार की थी, ये रहते हैं। बट यहाँ पे चैप्टर इंपॉर्टेंट।
अगला चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट रहेगा लेसन नंबर सेवनटीन, जहाँ पे हम बात करेंगे कृषि संरचनाओं के बारे में। तो जो आपका लेसन नंबर सेवनटीन है कि कृषि संरचना किस प्रकार का था, तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर ये आता है कि मध्यकाल में किसानों की दशा किस प्रकार की थी, ठीक है, जो किसानों का स्थिति थी, दशा था, वो किस प्रकार का था। यहाँ पे दशा के बारे में क्वेश्चन बनता ही क्यों है, ठीक है, क्वेश्चन इसलिए बनता है कि जैसे जो पूरा मध्यकाल का टाइम पीरियड रहा ना, तो यहाँ पे कर व्यवस्था इंट्रोड्यूस कर गया था, ठीक है, भूमि का अलग तरह से वर्गीकरण किया जाने लगा। तो उस टाइम पीरियड के अंदर में जो किसान था उनके ऊपर में इम्पैक्ट क्या पड़ा, तकनीकी विस्तार हो रहा था, तकनीकी विकास हो रहा था, तो इम्पैक्ट किस तरीके से दिखता है वो आपको यहाँ पे, ठीक है। साथ ही साथ किसानों की ना जो श्रेणियाँ थी, खुदाकस्त, खुद खुदकस्त और पहिकस्त, वो क्या होता था? खुदकस्त मतलब ना जो खुद की ज़मीन में काम करते थे, पहिकस्त मतलब दूसरे की ज़मीन में काम करते थे, ठीक है, भाड़े वाड़े पे लेकर करते, तो वो पहिकस्त, तो वो दोनों टिप्पणी बेस के टॉपिक पे भी आ जाता है, ठीक है। और ग्रामीण समाज के अंदर में ऋण का महत्व क्या होता था, मतलब एक ही सिमिलर ही टॉपिक है जिससे रिलेटेड है। किसानों को ना, जो मतलब मैं दशा की बात कर रहा था, किसानों के ऊपर में ऋण का बोझ डाला जाने लगा, अलग अलग तरीके से उनको लोन दिया जाने लगा और जमीनी स्वरूप उनसे छीना जाने लगा। बाकी तो बहुत सारी चीज़ें इंपैक्ट है जिसके कारण से हम किसानों की दशा के बारे में बात करते हैं और इसी के अंदर में आपका ऋण का महत्व भी इंक्लूड हो जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस वाले चैप्टर के अंदर में दो टॉपिक, पहला तो किसानों की दशा को लेकर आएगा, दूसरा टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में खुद का सपईकस्त वाले को आप स्टडी करके चल सकते हो लेसन नंबर सेवनटीन के। लेसन नंबर एटीन के अंदर में हम गैर कृषि उत्पादन के बारे में बात करते हैं कि गैर कृषि उत्पादन क्या था, गैर कृषि उत्पादन का विकास क्या हुआ, ठीक है। अब देखो कृषि के ऊपर में तो निर्भर होकर आप विकास नहीं कर सकते, आगे बढ़ने के लिए आपको इंडस्ट्रीज भी लगानी पड़ेगा, औद्योगिकरण का विकास करना पड़ेगा, फैक्ट्री भी खोलनी पड़ेगी, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेगी जिसके बाद होगा। अगर सब लोग कृषि करेंगे तो भैया कृषि के लिए जो औजार चाहिए वो कौन बनाएगा, ठीक है। मुझे भी खेती करना है, उसको भी खेती करना है, सबको खेती करना है। तो महिंद्रा जी जो है, जो ट्रैक्टर वैक्टर बनाते हैं, वो भी खेती करने के लिए उतर गए, तो उनकी कंपनी औजार थोड़ी ना बनाएगी। तो यहाँ पे कृषि के साथ साथ में गैर कृषि उत्पादन भी जरूरी है। तो गैर कृषि उत्पादन का महत्व क्या है, किस तरह से उसका विकास हुआ, ठीक है, मध्यकाल के अंदर में गैर कृषि उत्पादन का इंपॉर्टेंस क्या है, ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको दिख जाएंगे। ये लेसन आपको इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ ही साथ आप अगले लेसन की ओर बढ़ोगे, लेसन नंबर नाइनटीन, जहाँ पे हम कहते हैं कर प्रणाली के बारे में। ये इंपॉर्टेंट लेसन है। करों का इस्लामिक सिद्धांत क्या था, दक्कन और मुगल के अंदर में राजस्व प्रणाली किस प्रकार की थी, दक्षिण भारत के अंदर में भू कर तथा अन्य कर किस प्रकार के थे। कुछ इस तरह के टॉपिक्स आपको इस बुक के, इस लेसन के अंदर में देखने के लिए मिलेगा। तो आपको करों का इस्लामिक सिद्धांत पढ़ के जाना है, दक्कन के अंदर और मुगल के अंदर में कर जो राजस्व प्रणाली थी वो पढ़ के जाना है, ये इंपॉर्टेंट। लेसन नंबर अगर ट्वेंटी की ओर बढ़ोगे, लेसन नंबर ट्वेंटी कुछ खास नहीं है, यहाँ पे कस्बों और नगरों और बंदरगाह के बारे में पूछा जाता है, किस तरह से कस्बों का विकास हुआ, किस तरह से बंदरगाहों का विकास हुआ, शहरीकरण की प्रक्रिया क्या रही, शहरी केंद्रों का निर्माण किस प्रकार से हुआ भारत के अंदर। जैसे देखोगे मैंने कल भी एग्जांपल जो लाइव क्लास अगर आप जुड़े हुए तो लाइव क्लास में मैंने बताया कि दिल्ली के अंदर में रहते हैं, दिल्ली के अंदर में कन्नाट प्लेस, ठीक है, करोल बाग है, सदर बाजार है, चांदनी चौक है। तो ये क्या है, एक मार्केट हब के तौर पे, केंद्र, शहरी केंद्र के तौर पे बने हुए हैं, व्यापारिक केंद्र के तौर पे बने हुए जो पूरे इर्द गिर्द घूमता है, ठीक है। आप यूपी में जाओगे बनारस, इलाहाबाद, नदियों के किनारे बसा हुआ है, प्रॉपर एक हब के तौर पे बसा हुआ है और सबसे विकसित शहरों में से माने जाते हैं। तो इस तरीके से चीज़ें हैं। तो किस तरीके से उनका विकास हुआ ये एक टॉपिक रहता है, बट कुछ खास नहीं है। अगर पूरे बुक का देखोगे ना, इस वाले पूरे ब्लॉक का देखोगे तो ब्लॉक नंबर सिक्सटीन अवॉइडेड, कोई ज़रूरत नहीं है पढ़ने की, ज़्यादा खास कुछ है नहीं। लेसन नंबर सेवनटीन जहाँ पे आपको पढ़ना है किसानों की दशा के बारे में कि किसानों की दशा किस प्रकार की रही। लेसन नंबर एटीन जहाँ पे आप बात करोगे गैर कृषि उत्पादन के बारे में, इंपॉर्टेंट है। लेसन नंबर नाइनटीन जहाँ पे आपको कर के सिद्धांत के बारे में पढ़ना है, इस्लामिक का सिद्धांत और दक्कन और मुगल के राजस्व सिद्धांत, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा, ठीक है। समझ में आता है। अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं जो आपके लिए रहने वाला है। ब्लॉक नंबर फाइव जहाँ पे हम बात करते हैं मध्यकालीन अर्थव्यवस्था का विस्तार और विकास के बारे में। जो मध्यकालीन टाइम पीरियड था उस समय पे किस तरह से विकास हुआ, विस्तार हुआ। तो यहाँ पे लेसन नंबर ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी फाइव के लेसन आते हैं, टोटल लेसन आप दिख जाते हैं। अगर आप ब्लॉक नंबर फाइव की बात करो यहाँ पे ट्वेंटी वन से, तो ट्वेंटी वन जो है आपका आंतरिक समुद्री व्यापार, ठीक है। समुद्री व्यापार किस प्रकार से रहा, क्वेश्चन बनकर आ भी जाता है, बट कुछ खास क्वेश्चन नहीं है। एशियाई व्यापार के अंदर में क्या महत्व रहा समुद्री व्यापार का, किस तरीके से उसका योगदान था, क्या इंपॉर्टेंस रहा, ये से रहते हैं टॉपिक, बट कुछ खास नहीं रहेगा, इसको छोड़ सकते हो। अगला जो लेसन है वो इंपॉर्टेंट है, व्यावसायिक गतिविधियां और मुद्रा व्यवस्था। यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर आता है कि मुगल काल में मुद्रा विस्तार किस प्रकार से हुआ, मुद्रा विस्तार किस प्रकार का था, मुगल टाइम पीरियड के अंदर में बात की जाती है, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लेसन नंबर ट्वेंटी थ्री तकनीक और अर्थव्यवस्था, क्या परिवर्तन हुआ तकनीकों के अंदर में, कृषि विकास के अंदर में तकनीकों का क्या इंपॉर्टेंस था, ठीक है, तोपों का विकास किस प्रकार से हुआ, ये कुछ क्वेश्चन यहाँ पे भी देखने के लिए मिलेंगे, बट कुछ खास नहीं है, ठीक है। तोप का विकास को लेकर ना टिप्पणी के पीछे आया हुआ था, तो आप यहाँ पे तोप के विकास का टिप्पणी जैसे टॉपिक को कवर कर सकते हो, ठीक है। अगले लेसन की ओर बढ़े, परिवहन और संचार के बारे में। तो परिवहन और संचार व्यवस्था किस प्रकार की थी, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपके में बनकर आता है मध्यकाल में उत्तरी भारत की संचार व्यवस्था। जो मध्य काल के अंदर में, मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में उत्तर भारत के अंदर में संचार व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये क्वेश्चन रहता है। डाक संचार व्यवस्था किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन रहता है। तो पर कुछ खास नहीं पूछा जाता Exam में इस वाले यूनिट से प्रॉपर। आप लेसन नंबर ट्वेंटी फाइव में जाओगे जहाँ पे भारतीय इतिहास की अठारहवीं सदी के बारे में बात की जाए, जहाँ पे एक ना मतलब मुगल साम्राज्य अपने पतन के दौर पे था, पीक से एकदम एंड एंड की ओर जा रहा था। जहाँ पे आप देखोगे तो जमींदारी प्रथा क्या है, मनसबदारी प्रथा क्या है, जमींदार क्या होता है, जोतदार क्या होता है, तालुकदार क्या होता है, जजमानी व्यवस्था क्या है, निराधिकरण क्या है, ये जो जितने भी टॉपिक मैंने बोले ना, ये सारे टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट रहता है और कई बार Exam में आता है। तो आप इसको लेसन को पढ़ के लेसन।
इस ब्लॉक के अंदर में आपको सिर्फ दो टॉपिक मैंने जो बताए हैं वो करना है। टू लेसन नंबर जहाँ पे मुद्रा विस्तार के बारे में पढ़ना है कि मुद्रा विस्तार क्या होता है, हुंडियों का चलन किस प्रकार से हुआ ये, और आपका लेसन नंबर ट्वेंटी फाइव जहाँ पे आप जमी जागीरदारी पर था, मनसबदारी पर था, जमींदार, जोतदार, तालुकदार, जजमानी व्यवस्था और निराद्योगीकरण क्या होता है ये बताना, ठीक है। निराद्योगीकरण मतलब ना जो इंडस्ट्रियलाइजेशन के विरोध में, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन जिसे कहते हैं, उसके लिए बात करना, ठीक है। ब्लॉक नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं, बाजार और व्यापार, व्यापार और बाजार। ब्लॉक नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। ब्लॉक नंबर सिक्स के अंदर में दो लेसन आते हैं। ब्लॉक नंबर सिक्स की अगर बात करूँ, लेसन नंबर twenty six, twenty seven, twenty six के अंदर में सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में भारतीय व्यापार व्यवस्था के बारे में पूछा जाता है। कुछ खास नहीं है, पीछे कई बार पूछा नहीं है क्वेश्चन। यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको ये दिख जाता है कि उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारतीय व्यापारिक अर्थव्यवस्था किस प्रकार, तो उस समय के ना मतलब स्ट्रक्चर किस प्रकार का था व्यापार का। आप ये दोनों लेसन को थोड़ा सा पढ़ समझ लेना। देखो इस वाले बुक के अंदर में एक प्लस पॉइंट ये भी दिखता है ना कि ज़्यादातर क्वेश्चन ना सिमिलर हैं और ना आप बनाकर लिख सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है ना कि आपके पास वर्ड नहीं रहेगा बनाने के लिए, बनाकर लिख सकते हो, क्योंकि एकदम कॉमन पर्सपेक्टिव है। किस तरह से बाजार का विकास हो रहा है, किस तरह से अर्थव्यवस्था का विकास हो रहा है, क्या अर्थव्यवस्था में क्या पार्टिसिपेशन होगा, उस तरह से अलग अलग टॉपिक को यहाँ पे कवर करा जा रहा है, तो ईजिली आप यहाँ पे आंसर दे सकते हो, ठीक है। समझ में आता है? तो ये चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस वाले ब्लॉक के अंदर में कुछ खास है नहीं, मतलब नॉर्मली एक व्यापार के स्ट्रक्चर को मैं पढ़ना है कि किस तरह से स्ट्रक्चर अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में दोनों लेसन के अंदर में आप कवर कर सकते हैं। ब्लॉक नंबर सेवन ग्रामीण अर्थव्यवस्था का इतिहास के बारे में बात करें तो अगर आप इस लेसन को देखोगे यहाँ पे ग्रामीण अर्थव्यवस्था का इतिहास, तो यहाँ पे लेसन नंबर अट्ठाईस से थर्टी थ्री तक हम बात करते हैं। लेसन नंबर अट्ठाईस, ट्वेंटी एट के अंदर में आप देखोगे कृषि नीति और भू अधिकार लेसन इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्वेश्चन आपका बनकर आएगा ब्रिटिश भारतीय सरकार की भूनीति क्या थी। तो ब्रिटिश सरकार की थी, ब्रिटिश सरकार थी तो उस समय पे भूनीति उनकी किस प्रकार की रही, इंपॉर्टेंट लेसन है, इसको आपको पढ़ के जाना है। स्थायी बंदोबस्त लागू करने का कारण क्या था, क्या प्रभाव रहा, कृषि नीति किस प्रकार की थी ब्रिटिश सरकार। क्वेश्चन सिंपल सा यही बनकर आएगा, स्थायी नीति वाला आ सकता है, ठीक है, कि किस प्रकार से रहा, तो यहाँ पे आपको ये पढ़ के, ठीक है, समझ में आता है। स्थायी बंदोबस्त किस प्रकार का रहा और ब्रिटिश सरकार की भूनीति किस प्रकार की रही, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस लेसन को पढ़ोगे। लेसन नंबर ट्वेंटी थ्री वाणिज्यीकरण से रिलेटेड आता है। वाणिज्यीकरण क्या है तो पढ़ के चल सकते हो, कॉन्सेप्ट आपको याद रहना चाहिए वाणिज्यीकरण क्या है। अगर क्वेश्चन आए तो आप यहाँ पे कर सकते हो, पर यहाँ पे कुछ खास क्वेश्चन आपको पीछे पाँच साल के अंदर में देखते नहीं मिलता है वाणिज्यीकरण के अंदर। लेसन नंबर थर्टी जहाँ पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक भारत की वन अर्थव्यवस्था, ठीक है। अब वन अर्थव्यवस्था की बात करोगे तो पारंपरिक जो प्रारंभिक औपनिवेशिक नीति संरक्षण किस प्रकार का था, ठीक है, वन को संरक्षित करने के लिए क्या नीति बनाई गई थी ये आता है, या वनवासियों के लिए पारंपरिक अधिकार क्या थे। जैसे आप देखोगे ना कि ऐसा टाइम पीरियड आ चुका था जंगलों को लेकर, वनों को लेकर, वनों की अर्थव्यवस्था को लेकर, जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट था, ठीक है, उन कॉन्फ्लिक्ट किन के बीच में था, तो जो सरकार थी हमारी ब्रिटिश सरकार की बात कर लो या ईस्ट इंडिया कंपनी की बात कर लो, और डायरेक्टली जो आदि वनवासी हुआ करते थे, वन में रहने वाले लोग, उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट देखने के लिए मिला।
तो कॉन्फ्लिक्ट किस चीज़ को लेकर था? तो अधिकारों को लेकर। ब्रिटिश सरकार उस पर अपना अधिकार करना चाहती थी, अपने अंदर रखना चाहती थी जंगलों को, ये हमारा है। जबकि जो वनवासी थे उनका ये मानना था कि यार हम जंगल में शुरू से रहते हुए आए हैं, तो ये जंगल हमारा होगा ना कि तो तरह से चीज़ें थी जिसके ऊपर कई सारे रूल रेगुलेशन बनाए गए, एक आपस में संघर्ष जैसी स्थिति देखने के लिए मिलती है, ठीक है। और कई सारी मूवीज़ में आपने देखा होगा जहाँ पे जंगलों को काटा जाता है, तो वो सेम ना पूरा सिनेरियो आपको डिकोड करना है और कुछ नहीं, ठीक है। तो लेसन नंबर थर्टी ईजी है, कर सकते हो। लेसन नंबर थर्टी वन की बात करें, औपनिवेशिक भारत में जनसंख्या की परिवर्तन और कृषि समाज के बारे में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक नॉर्मल सा क्वेश्चन आता है कि औपनिवेशिक काल में जनसंख्या का वृद्धि क्यों हुआ, ठीक है। औपनिवेशिक काल के दौरान में मृत्यु दर, प्रजनन दर की क्षमता क्या थी, किस तरह से थी, मतलब इम्पैक्ट किस तरीके से रहा, परिवर्तन जनसंख्या में परिवर्तन किस प्रकार से हुआ, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा। अगर मान लो जनसंख्या बढ़ गई तो कृषि जो क्षेत्र है उसके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। क्यों पड़ेगा? क्योंकि भैया पैदावार भी तो ज़्यादा चाहिए ना खाने खाने के लिए लोगों को, तो उसके लिए उत्पादन भी ज़्यादा करना, ठीक है। तो किस तरह से क्या इम्पैक्ट है वो आपको प्रॉपर तरीके से करना है। जनसंख्यिकी वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ खास इस वाले चैप्टर के अंदर में है नहीं, यहाँ पे आप इसको अवॉइड कर सकते हो सभी चीज़। इस पूरे ब्लॉक के अंदर में आपको मिलेगा दो टॉपिक, एक तो ऊपर वाला आपका सबसे पहले कृषि नीति से रिलेटेड कि कृषि नीति क्या है, भू अधिकार क्या है, ये वाणिज्यिकरण वाले को आप एक मतलब थोड़ा सा स्टडी करके चल सकते हो, बाकी कुछ खास है नहीं। और लेसन नंबर थर्टी वन जहाँ पे हम बात करेंगे जनसंख्या के परिवर्तन के बारे में, और थर्टी टू कुछ खास है नहीं जनजातीय अर्थव्यवस्था को लेकर, और सांख्यिकी विवाद और ये कुछ खास रहने, ठीक है। नॉर्मली जो कुछ कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो आपको पढ़ना जाना चाहिए या माइंड में रहना चाहिए, उसको आप स्टडी करके चल सकते हो। जैसे जनजातीय समाज को लेकर कि जनजातीय समाज होता क्या है, जिसका मतलब नहीं पता, जैसे वाणिज्यिकरण है, बहुत सारे स्टूडेंट को इसका मतलब ही नहीं पता होगा, तो यहाँ पे आप इसको स्टडी करके चलोगे, कॉन्सेप्ट को याद करके कि हाँ ये इसका मतलब ये होता है, जिससे बनाकर भी आप उसको कर सको, ठीक है। I hope so you are getting my, ठीक है। तो अगला आपका आता है ब्लॉक नंबर एट, शिल्प उत्पादन तकनीक परिवर्तन और औद्योगिकरण। अब यहाँ पे हम ब्लॉक नंबर एट की बात करें तो ब्लॉक नंबर एट के अंदर में लेसन नंबर थर्टी फोर से लेकर थर्टी नाइन तक के सारे लेसन आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे थर्टी फोर से थर्टी नाइन लेसन, सबसे ज़्यादा लेसन इसी बुक के अंदर में आपको देखने के लिए मिलेंगे। और ज़्यादा लेसन है तो घबराने वाली बात नहीं कि यार क्या करूँ कैसे करूँ, ठीक है। यहाँ पे सिंपल तरीका मैं सजेस्ट ये कर सकता हूँ आपको कि आपके The e Nub के ऊपर में बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी अपडेटेड हैं, तो आप उन वीडियोस को सहारा लें, ईजिली कवर कर सकते हो। सबसे पहला चैप्टर यहाँ पे थर्टी फोर, जहाँ पे हम बात करते हैं निरोधीकरण के बारे में, ठीक है। ये होता क्या है तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, जहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो औद्योगिकरण था उसका विरोध किया गया, कि उसके समर्थ में नहीं बोला गया कि भैया ये चीज़ सही, तो ये चीज़ एक इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इसको आप पढ़ के चलोगे। टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में भी आता है। लेसन नंबर थर्टी फाइव जहाँ पे हम बात करते हैं शिल्प उत्पादन के बारे में, लघु स्तरीय उत्पादन के बारे में खास नहीं है, चल सकता है, छोड़ सकते हो। उन्नीस सौ नब्बे से लेकर उन्नीस सौ छियालीस के बीच का औद्योगिकरण का दौर किस प्रकार से रहा, तो औद्योगिक स्वरूप के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। तो औद्योगिक स्वरूप को पढ़ने की जरूरत है, इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं पूछा पूछता कि औद्योगिक स्वरूप को बताइए, बट औद्योगिकरण होता क्या है, किस तरह का इसका पूरा फॉर्म रहा, वो पढ़ के चलो, ठीक है। तो यहाँ पे अगला लेसन की ओर देखिए, लेसन नंबर थर्टी सेवन के अंदर में तो भारत की तकनीकी और विज्ञान साम्राज्य के बारे में, इसमें से क्वेश्चन बन सकता है कि भारत में विज्ञान और तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ, उसका इम्पैक्ट किसके ऊपर में क्या पड़ा, तो ये एक क्वेश्चन बन, ठीक है। लेसन नंबर थर्टी एट की बात करूँ तो नियोजित अर्थव्यवस्था में नियोजित अर्थव्यवस्था से वैश्वीकरण की ओर, यहाँ पे रहेगा उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में क्या सुधार किया गया, आर्थिक सुधार के बारे में आपने पढ़ा होगा, डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार किया गया, जिसे हम एलपीजी की नीति के तौर पे भी देखते हैं, ठीक है। उदारीकरण, वैश्वीकरण, तो ये जो नीति थी निजीकरण, किस प्रकार की नीति थी, किस तरह से उन्होंने रूल आउट किया, पूरा प्रॉपर किस तरीके से संभाला, तो वो सारा एक यहाँ पे क्वेश्चन के तौर पे आपसे पूछा जा सकता है। या पंचवर्षीय योजना किस प्रकार की थी, ठीक है। उन्नीस सौ साठ के दशक में भारतीय अर्थव्यवस्था की समक्ष चुनौतियाँ कौन सी थी, तो ये आप यहाँ पे कुछ टॉपिक्स हैं जिसको आप पढ़ के, साथ ही साथ आपका लास्ट लेसन बात करता हूँ उदारीकरण की राजनीतिक अर्थव्यवस्था। तो यहाँ पे नव उदारवादी सुधार, मतलब उन्नीस सौ नब्बे के अंदर की दशक के अंदर में आर्थिक सुधार कौन कौन से हुए, या फिर नव उदारवादी आर्थिक सुधार क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर उदारीकरण के प्रभाव क्या पड़े, तो कुछ ये टॉपिक रहेंगे। इस पूरे ब्लॉक की अगर मैं बात करूँ तो ब्लॉक के अंदर में निरोधीकरण इंपॉर्टेंट है, ठीक है, औद्योगिकरण का स्वरूप इंपॉर्टेंट है, पढ़ सकते हो, तकनीकी विकास किस प्रकार से हुआ ये पढ़ना है, और साथ ही साथ यहाँ पे नियोजित अर्थव्यवस्था किस तरीके से प्लानिंग करके पंचवर्षीय योजना बनाई गई, उन्नीस सौ साठ के दशक में क्या स्थिति रही अर्थव्यवस्था, ये आप पढ़ोगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक। हमने पूरे बुक के बारे में बात किया। अब देखो यहाँ पे एक तरीके से ना हमने एनालाइज किया कि किस किस चीज़ों को हम पढ़ सकते हैं, कौन से लेसन को पढ़ें। अब पूरा देखा जाए तो अभी आपके पास दो दिन का टाइम बचा हुआ, आज तेरह तारीख है और कल चौदह पंद्रह तारीख को आपका Exam होगा, तो दो दिन के अंदर में ना इनफ टाइम है कि आप इन चीज़ों को पढ़ सकते हो। जितने भी टॉपिक मैंने बताए हैं, दस बारह मतलब लेसन जो भी बताए, ठीक है, दस बारह से ज़्यादा नहीं है, दस बारह को आप आराम से एक एक लेसन को आधा आधा घंटा भी टाइम दो, आराम से कर सकते हो, नॉट अ बिग डील, दो दिन इनफ है। साथ ही साथ अगर आप इसको ध्यान से पढ़ो, सही से करो, इतना टॉपिक में आपका अच्छे नंबर बन सकते हैं, अच्छे तरीके से आप पास हो सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं। पर अगर आप ये सोचोगे कि सर कुछ ऐसा बता दो जो एकदम आए, तो एग्जैक्ट किसी को नहीं पता होता, आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, हार्डवर्क करना पड़ेगा। बट सजेशन एक रहेगा ये कि आप The E Nub के ऊपर में लास्ट फाइव ईयर के दो वीडियोस डली हुई, दो पार्ट के अंदर, part one part two, MHI-05 की स्पेस, तो आप उसको ज़रूर देखें, जिससे आपको ना क्वेश्चन का पैटर्न क्लियर हो। MHI-03 का एक अभी Exam हुआ, फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊँ, क्वेश्चन बहुत ईजी आ रखे थे, क्वेश्चन बहुत ही ईजी थे, बट क्वेश्चन घुमाकर पूछा गया और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट क्वेश्चन ही नहीं समझ में आए लिखे, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट्स करके आए जो उनको पढ़ के गए थे, जिनको समझ में आया, जिनको नहीं समझ में आया वो छोड़कर आ गए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ना क्वेश्चन का पैटर्न भी समझना है, सिर्फ क्वेश्चन का आंसर पढ़ने से नहीं होगा कि हमने चैप्टर पढ़ लिया, अरे रे बता दिया सर, नहीं नहीं, आपको क्वेश्चन का पैटर्न, क्वेश्चन पूछा कैसे जा रहा है, क्या चीज़ है क्वेश्चन के अंदर में, ठीक है। तो उम्मीद यही करता हूँ कि आपको मेरी बातें समझ में आएंगी। अगर कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में अपना कर सकते हो, हमारे सोशल प्लेटफॉर्म से भी ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पर आप अपने डाउट को सॉल्व कर सकते हो। अगर व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ दे दूंगा, वहाँ से आप ग्रुप से जुड़ सकते हो। आपके Exam के लिए ऑल द बेस्ट। आप सभी स्टूडेंट वीडियो आज की क्लास करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। Bye bye, take.